हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम कर रहे हैं Class 12 Maths के chapter number 11 Three Dimensional Geometry की Miscellaneous Exercise. तो इसके कुछ क्वेश्चंस करेंगे Miscellaneous Exercise on Chapter 11। तो देखो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 13 से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर बोला find the equation of the plane. यहाँ पर एक प्लेन की इक्वेशन चाहिए passing through the point this, एक पॉइंट से गुजरने वाले प्लेन की इक्वेशन चाहिए, and are perpendicular to each of the planes this and this. तो देखो दोस्तों, एक ये जो प्लेन हमें चाहिए ना, वो इन दोनों प्लेन्स के परपेंडिकुलर भी होना चाहिए और इस इस पॉइंट से गुजरना भी चाहिए। तो ऐसी सिचुएशन है। इस क्वेश्चन को करने के ना दो तरीके हैं। एक आसान तरीका है लेकिन थोड़ा लेंथी है, दूसरा तरीका लेंथी कम है लेकिन उसमें ना थोड़ा सोचना पड़ेगा हमें, मतलब थोड़ा दिमाग पर जोड़ना जोर डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर आपको आसान तरीके से बताऊंगा और थोड़ा सा जो लेंथी तो होगा ही होगा वो उसके साथ में, है ना। मतलब एक तरीका एकदम परफेक्ट हो ऐसा तो कुछ होता नहीं है। तो मैं आपको वैसे दोनों ही तरीके भी बताऊंगा ना। जो आसान वाला है वो तो हम पूरे तरीके से सोल्व करेंगे, और जो ट्रिकी वाला जो तरीका है ना जिसमें हमें थोड़ा सोचना पड़ता है वो उसका मैं आपको हिंट दे के चलूँगा, ठीक है। उसमें ज़्यादा कुछ फिर थ्योरी बचता भी नहीं है। तो देखो क्वेश्चन नंबर 13, सबसे पहले हम एक बार इस प्लेन की इक्वेशन लिखने की कोशिश करते हैं जो कि इस पॉइंट से गुजर रहा है। तो अपना जो रिक्वायर्ड प्लेन है, जो प्लेन हम चाहते हैं, उस प्लेन को मैं P बोल देता हूँ। क्या बोल देता हूँ? P। उसकी इक्वेशन क्या होती है, जब भी हमें कोई एक पॉइंट दे दिया जाए जहाँ से अपना प्लेन गुजरता है तो उसकी इक्वेशन ऐसी होती है, a into x minus x one plus b into x minus sorry y, y आ जाएगा इस बार, y minus y one plus c into z minus z one बराबर जीरो। ऐसी होती है उस प्लेन की इक्वेशन जो कि x one y one z one point से गुजरता है। अपने यहाँ पर x one y one z one का काम कौन कर रहा है, ये कर रहा है minus one three and two, है ना। X one y one and z one, इसका काम कौन कर रहा है, minus one three and two. तो ये वैल्यूज मैं इसमें डाल दूंगा तो अपना जो रिक्वायर्ड प्लेन है पी प्लेन, वो क्या बन जाएगा, x a into x minus x one की जगह आ जाएगा माइनस वन, तो बन जाएगा एक्स प्लस वन। फिर यहाँ पर बी, फिर क्या है y minus y one, y one की जगह आ जाएगा तीन, तो y minus three plus c, z minus z one, z one कितना है टू, तो जेड माइनस टू आ जाएगा, इक्वेशन इक्वल टू जीरो। ये हो गया। ये अपना रिक्वायर्ड प्लेन है जो कि हम चाहते हैं कि भाई इसकी इक्वेशन मिल जाए। इसको मैंने पी नाम दे रखा है। अब देखो यार यहाँ पर ना इसके जो डायरेक्शन रेशियो है, इसके डायरेक्शन रेशियो किसके, पी प्लेन के, यहाँ पे डी आर पी लिख देता हूँ। ये क्या है, देखो डायरेक्शन रेशियो मिलते हैं हमें एक्स का कोएफिशिएंट, वाई का कोएफिशिएंट, जेड का कोएफिशिएंट, तीनों का कोएफिशिएंट। यहाँ पे एक्स का क्या है ए, तो ए कोमा वाई का ये ब्रैकेट खुलेगा तो वाई का क्या हो जाएगा बी, और जेड का क्या हो जाएगा सी। तो ये हो गए इसके डायरेक्शन रेशियोज। जैसे डायरेक्शन रेशियो का मतलब क्या है कि ये थ्री डी में ना किसी चीज़ की डायरेक्शन को शो करता है डायरेक्शन रेशियो। जैसे टू डी में वो नहीं वो करती थी स्लोप, y बराबर एम एक्स प्लस सी, तो x के साथ आता था m, वैसे यहाँ पे x y z तीनों के साथ ए बी सी जो आ रहा है ना, ये हो गया डायरेक्शन रेशियो। अब यहाँ पर ये जो प्लेन है ना जो हम चाहते हैं वो इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, इसके भी परपेंडिकुलर, यहाँ पे लिखा हुआ है perpendicular to each of the planes this and this. तो मैं चलो इसको पी वन नाम दे देता हूँ ना, इसको मैं पी वन नाम दे देता हूँ। पी वन, पी वन क्या है ये वाला x plus two y plus three z equal to five, ठीक है। अच्छा तो बताओ इसके इसके साथ के साथ इसके डायरेक्शन रेशियोज भी लिख लो। आ, तो इसके डायरेक्शन रेशियो ये पी वन है ना, तो D R of P one क्या क्या हो जाएंगे, एक्स का ऑप्शन क्या है यहाँ पे वन है, और वाई का ऑप्शन क्या है यहाँ पे टू, और जेड का ऑप्शन क्या है थ्री। ये हो गए इसके डायरेक्शन रेशियोज। अब ये जो ये वाला प्लेन है इसको भी मैं इसको पी टू नाम दे देता हूँ, पी टू ये क्या है लिख लेता हूँ three x plus three y plus z equal to zero. Equation लिख ली, साथ ही साथ इसके direction ratios of P two क्या हो जाएंगे, एक्स वाई और जेड का ऑप्शन थ्री, फिर यहाँ पर भी थ्री और यहाँ पर वन, ये हो गया। अब देखो दोस्तों यहाँ पर ना एक चीज़ मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ए टी क्यू, इसका मतलब क्या है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पर जो हमें बोला गया है कि जो प्लेन हमें निकालना है वो इसके परपेंडिकुलर है, perpendicular to each of these. तो जो प्लेन है ना जो हमें निकालना है वो प्लेन क्या है पी, वो पी वन के भी परपेंडिकुलर है और पी टू के भी परपेंडिकुलर है। तो मैं यहाँ पर लगाऊंगा कंडीशन ऑफ परपेंडिकुलरिटी। देखो सबसे पहले मैं लिख ही देता हूँ कंडीशन फॉर परपेंडिकुलर प्लेन्स। ये कंडीशन क्या होती है, ये कंडीशन ऐसी होती है, देखो A one A two plus B one B two plus C one C two बराबर जीरो। ये होती है कंडीशन परपेंडिकुलर प्लेन्स की। ये डायरेक्शन रेशियोज का मल्टीप्लिकेशन है, प्लस कर दिया फिर बाद में तो आंसर जीरो आना चाहिए। तो यहाँ पर यहाँ पर देखो कैसे कैसे यहाँ पर मैं दोनों चीज़ें लगा रहा हूँ। ये जो पॉइंट P है वो P1 के भी परपेंडिकुलर है, P is perpendicular to P1, और जो पॉइंट नहीं, सॉरी पॉइंट नहीं, प्लेन, अब प्लेन P है P1 के तो हो ही गया perpendicular, plane P P2 की भी परपेंडिकुलर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो P is perpendicular to P2 also. तो सबसे पहले मैं इसकी कंडीशन लगाऊंगा, इन दोनों पर ये वाली कंडीशन लगाऊंगा परपेंडिकुलरिटी की। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, A one A two plus B one B two, इन सब का प्रोडक्ट। अब देखो इनका मतलब क्या है, जैसे डायरेक्शन रेशियो ही है ये सब लोग, पी और पी वन पे लगाना है तो पी ये रहा और पी वन ये है, इन इस पर और इसके जो डायरेक्शन रेशियोज है इनको ऐसा मल्टीप्लाई पर कर करके जोड़ना है। तो पहला जो नंबर है वो पहले से मल्टीप्लाई होगा, है ना। ये समझ लो कि ये ए वन है तो ये ए टू है, तो ए इंटू वन क्या मिल जाएगा, ए इंटू वन।
फिर बी वन बी टू, तो ये बी और ये इसका दूसरा नंबर दो है ना, ये जो बी है वो इस टू से मल्टीप्लाई होगा, तो क्या बना लेगा, ऐसा बना लेगा बी इंटू टू। अच्छा फिर प्लस यहाँ पे सी वन सी टू, तो ये जो सी है वो इस थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा C C into three equal to zero. R H S में जीरो आना है, परपेंडिकुलर प्लेन्स दे रखा ना, तो ये लेके चलेंगे हम। तो कितना हो गया, ये हो गया A plus two B plus three C equal to zero. इधर इसको भी लगाते हैं ना, इतना अभी इसको थोड़ी देर होल्ड रखते हैं, फिर देखते हैं इसको हम कैसे यूज़ में लेंगे। अपना जो प्लेन पी है ये वाला, ये इस पी टू के भी परपेंडिकुलर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो यहाँ पर भी यही कंडीशन लगाऊंगा, हाँ पी ये ऊपर वाला और ये नीचे वाला, इन दोनों का। तो इसका ये देखो ए बी सी देखो और ये देखो थ्री थ्री वन, तो ए इंटू थ्री हो जाएगा ना, ए इंटू थ्री, तो ये बन जाएगा थ्री ए, फिर प्लस फिर बी इंटू थ्री, ये बन जाएगा three B plus C into one, तो सी इक्वल टू जीरो। तो एक ये इक्वेशन है, एक ये इक्वेशन है, इन दोनों से अच्छा दो ही इक्वेशन है यार, वेरिएबल तो तीन है ए बी सी, तो फिर इनकी वैल्यू कैसे निकालेंगे। तो देखो दोस्तों यहाँ पर ना दो इक्वेशन ही सफिशिएंट है, आप टेंशन मत लो, सब हो जाएगा। बस आप यहाँ से बस प्लान चालू कर दो कि भाई ए बी सी की वैल्यू हम कैसे निकालें। तो एक काम करते हैं, या तो मैं यहाँ से सी की वैल्यू उठाकर इसमें डाल दूँ, या फिर यहाँ से ए की वैल्यू उठा के इसमें डाल दूँ, ऐसे कर सकते हो। या फिर वो जो होती है ना एलिमिनेशन मेथड, कि एलिमिनेशन कैसे लगाते हैं हम, यहाँ पे ए ए का ऑप्शन यहाँ पे एक है, यहाँ पे ए का ऑप्शन तीन है, तो इस इसको मैं तीन से मल्टीप्लाई करूँगा, फिर उसमें माइनस कर दूंगा, ऐसे एक को गायब करना है ना। तो कोई सा भी तरीका लगा लो। देखो मैं क्या करूँ, यहाँ से ए की वैल्यू निकाल लेता हूँ, यहाँ से ए की वैल्यू क्या आई, ये उधर चला गया, minus two B minus three C, ये जो ए की वैल्यू आई है ये यहाँ से ए की वैल्यू उठाकर मैं इसमें पुट कर दूंगा, ठीक है। तो क्या बनेगा, थ्री ए, ए की जगह ये आ जाएगा minus two B minus three C plus ये सारी चीज़ तो है यहाँ पर, क्या थ्री बी भी है और प्लस सी ये भी है, इक्वल टू जीरो। ये सोल्व होगा तो क्या हो जाएगा, three into minus two B minus six B, three into minus three C minus nine C plus three B plus C equal to zero. चीज़ों को थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा, माइनस सिक्स बी और ये थ्री बी, ये हो जाएगा माइनस का three B, minus nine C और ये सी माइनस का eight C equal to zero. एक काम करो, इस एट सी को उधर ले जाओ तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा थ्री बी, वो भी माइनस का, ये उधर चला गया तो क्या हो गया एट सी। यहाँ से अब मैं बी की वैल्यू निकालूंगा, ये माइनस तीन उसके डिवाइड में है ना, तो कैसा हो जाएगा eight C upon minus three, minus को मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ। देखो बी की वैल्यू आई लेकिन सी की टर्म्स में, कोई बात नहीं आने दो, सी की टर्म्स में आने दो कोई बात नहीं। बी की वैल्यू आ गई तो बी की वैल्यू सी की टर्म्स में आ गई, सी तो खुद होता ही सी की टर्म्स में। आप ए की वैल्यू भी निकाल लो, तो ये जो बी की वैल्यू आई है ये उठाकर मैं इसमें डाल देता हूँ, है ना। मतलब ये दो इक्वेशंस बनी, दो परपेंडिकुलर थे, तो ये कंडीशन लगाई मैंने, ए बी सी में एक इक्वेशन दूसरी इक्वेशन, इनको सोल्व किया तो मेरे को बी मिल गया इन टर्म्स ऑफ सी। ये बी की वैल्यू उठाकर मैं इसमें डालूंगा अगेन, है ना, ये उठाकर मैं इसमें डालूंगा तो देखो मेरे को क्या मिलेगा, ऐसा मिलेगा, इसमें डालते हुए आ रहा हूँ तो क्या मिलेगा, a equal to minus two, यहाँ पर बी की वैल्यू जाएगी, क्या है ये minus eight c by three, minus three c, minus three c अलग। इसको सोल्व करें तो ये कितना हो गया, ए बराबर माइनस टू और माइनस एट, ये हो गया सिक्सटीन सी बाई थ्री और ये minus three c. L C M वगैरह लेते हैं तो ये इसके पास चला गया, तो सोलह माइनस नौ, सोलह माइनस नौ कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा क्या, सेवन सी बाई थ्री, ये मिल गया हमें। ए की वैल्यू ये आ गई seven c by three and B की वैल्यू ये आ गई minus eight c by three, ठीक है। और जो सी है ना उसकी वैल्यू निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप टेंशन लो ही मत, आप तो ए की वैल्यू याद रखो, बी की वैल्यू याद रखो। और हमें प्लेन क्या निकालना था भूल गए क्या, देखो ये प्लेन ऐसा कुछ था पहले, तो हमने वो जो जिस पॉइंट से गुजर रहा ना उस वो पॉइंट रख दिया था और ये प्लेन पी आ गया। यहाँ पर ए बी सी इनकी ज़रूरत थी तो उसके लिए हमने ए और बी की वैल्यू तो निकाल ली, ये उठाकर मैं इसमें डालूंगा, अगले पेज में लिख लेता हूँ। तो देखो दोस्तों ये अपना required plane a into x plus one plus b into y minus three plus c into z minus two equal to zero. A और बी की वैल्यूज़ जो भी हमने निकाली वो इसमें डाल देता हूँ, तो क्या मिलेगा, रिक्वायर्ड प्लेन ए की जगह आ जाएगा सेवन सी बाई थ्री और ब्रैकेट में क्या है एक्स प्लस वन, फिर बी की जगह ये आ जाएगा minus eight c by three, फिर क्या है वाई माइनस थ्री, फिर प्लस सी की जगह सी ही रहने दो और अंदर क्या है z minus two equal to zero. यहाँ पर देखो फ़ायदा क्या है, यहाँ पर सी की वैल्यू अगर नहीं भी आए ना तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि यहाँ से सी हट जाएगा। यहाँ से इस टर्म से, इस टर्म से और इस टर्म से आपको देखो सी हाईलाइट करके बताता हूँ, इसमें यहाँ पर है और इसमें यहाँ पर है सी और इसमें यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ से मैं तीनों से सी कॉमन ले लूँगा, सी कॉमन ले लिया। अंदर की तरफ देखो डिवाइड में तीन है, तीन है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो इसमें डिवाइड बाई वन समझ लो। तो इन तीनों का एलसीएम ले लेता हूँ थ्री, तो यहाँ पर जो ये सात है ना, सात इसको अंदर भेज दो, क्या हो जाएगा seven x plus seven, c तो गायब हो ही गया, यहाँ से कॉमन ले लिया। इस माइनस एट को अंदर भेज दो तो ये हो गया माइनस एट वाई और माइनस माइनस प्लस का आठ दिया चौबीस। ये जो सी, अच्छा नीचे की तरफ वन है, नीचे की तरफ वन है ना, तो एलसीएम लिया तो ये वन जाके तीन को डिवाइड करेगा तीन, तीन जाके उससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा थ्री जेड माइनस सिक्स ऐसा बन जाएगा, प्लस सी तो कॉमन ले लिया इक्वल टू जीरो। अब जो बाहर वाला जो सी है इसको हटा दो, इसको हटा दो, इनको उधर की तरफ भेज दो, ये नष्ट हो जाएंगे उधर जाके।
तो इधर क्या बचा, सेवन एक्स, फिर ये माइनस वाला मतलब वाई वाला एट वाई और ये जेड वाला थ्री जेड आ गया। यहाँ पे, आ, यहाँ पे कुछ और कैलकुलेशन बच गई ना, जैसे सात चौबीस और ये माइनस, ये कांस्टेंट बच गई, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट और ये कांस्टेंट। तो सेवन माइनस सिक्स ये हो जाएगा प्लस का वन और ये चौबीस तो बन जाएगा पच्चीस, ट्वेंटी फाइव हो गया, इक्वल टू जीरो। तो ये होगी अपने प्लेन की इक्वेशन, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे किया हमने, यहाँ पर इसको हमने कार्टेशियन में कर लिया नहीं, यहाँ पे हमने वेक्टर में गए नहीं ज़्यादा। तो जो प्लेन था वो इस पॉइंट से गुजर रहा था, तो इससे गुजरने वाला मैंने प्लेन ऐसा निकाल लिया, लेकिन यहाँ पर फिर ए बी सी डायरेक्शन तो मिली नहीं है। तो डायरेक्शन के लिए यहाँ पे बोल रखा है कि ये जो प्लेन है वो इन दोनों के परपेंडिकुलर है, तो फिर मैंने ये परपेंडिकुलरिटी वाली कंडीशन लगा लगा के दोनों के साथ ऐसे ए बी सी की वैल्यू निकाल ली और वो इसमें मैंने डाल दिया, ठीक है। आगे तो सोल्व करना है। अब देखो दोस्तों ये है ना, ये एक पहला तरीका हुआ। दूसरे तरीके में क्या है, हमें एक बढ़िया सा डायग्राम बनाना पड़ेगा, क्योंकि वो उसको मैं वेक्टर से बताता हूँ। देखो हमें जो प्लेन चाहिए, समझो वो प्लेन ये है, है ना, अपना जो है ना ये रिक्वायर्ड प्लेन, वो समझो कि ये है प्लेन पी। तो अब इस प्लेन पी, ये जो प्लेन पी है ना, ये एक पॉइंट से गुजरता है, वहाँ पे ये पॉइंट का नाम भी यहाँ पे दे रखा है, कौन सा पॉइंट है ये देखो, ये वाला point minus one comma three comma two. तो ये जो पॉइंट है ना जहाँ से ये अपना प्लेन गुजरता हुआ है क्या, minus one comma three comma two, ठीक है। ये जो प्लेन है वो इन दोनों गिवन प्लेन्स के परपेंडिकुलर है, तो इसका मतलब जो प्लेन दे रखे ना पी वन और पी टू, वो इसके परपेंडिकुलर है। मतलब जैसे मैं बोलूँ कि भाई ये ऐसे मैंने यहाँ पे रखा है, ये दो प्लेन, दो पेन यहाँ पे रखे मैंने, लाइन है ये तो, है ना। तो ये रेड वाला जो पेन है वो ब्लू वाले के परपेंडिकुलर है, तो ब्लू वाला रेड वाले के भी तो परपेंडिकुलर हो जाएगा ना। तो ये वही बात है। तो जो पी वन पी टू दे रखे ना वो इसके परपेंडिकुलर है। तो उनका डायग्राम मैं यहाँ पे कुछ बनाने की कोशिश करता हूँ। तो देखो कुछ ऐसा बनाएंगे उनका डायग्राम, समझो कि देखो यहाँ पे तो ना, यहाँ पे डायग्राम जिस हिसाब से बना हुआ है ना उस हिसाब से आपको समझ आ जाएगा। तो मेरी कोशिश ये होगी कि मैं एकदम परफेक्ट डायग्राम बनाऊँ कि आपको समझ चीज़ें समझ में आ जाए। तो ऐसा थ्री डी में सोचना पड़ेगा सारी चीज़। तो वो कुछ ऐसा सा डायग्राम हो सकता है, आ, कुछ ऐसा बना लिया, ऐसा बना लिया और कुछ ऐसा बना दिया। ये तो पहला प्लेन हो गया जो कि इसके परपेंडिकुलर है। दूसरा वाला प्लेन मैं ऐसे खींच देता हूँ, ऐसे बना लिया, चलो ठीक है। अब यहाँ से ये बन गया, फिर डॉट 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 डॉट, इसको मैं नीचे ले आता हूँ, यहाँ तक ले लिया, चलो ऐसा बन गया। अब आप ये थोड़ा बहुत समझ पा रहे हो क्या कि एक जैसे आ, ऐसा समझो कि जैसे कोई बुक है या फिर कोई भी चीज़ समझ लो, जैसे मैं यहाँ पे सैंपल ले लेता हूँ, जैसे ये ले लेता हूँ ना, ये इसको मैं ऐसे मोड़ लेता हूँ, तो आपको ये जो दिख रहा है ना आपके सामने, ये जो पेज है, ये तो हो गया नीचे वाला प्लेन रेड वाला, इसके ऊपर ऐसे खोल के मैंने ये ऐसे पेज रख दिया, ऐसे ऐसे, है ना, इस टाइप से है। तो अपना जो नीचे वाला ये जो कॉपी है ना, कॉपी, वो इधर वाला ये जो प्लेन है ये वाला, आपको यार थोड़ा इसमें दिखा, हाँ अब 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 दिख रहा है। अपना जो ये कॉपी है ना जो जिस पे मैं लिख रहा हूँ वो तो है ये रेड वाला रिक्वायर्ड प्लेन। ये जो मैंने यहाँ पे दो प्लेन बना दिए, ये समझो कि ये अपना क्या इधर वाला ये पी वन समझ लो, और ये वाला इधर इधर की तरफ जो है ना ये ये इसको पी टू समझ लो, ये वाला ये क्या हो गया पी वन हो गया। तो ये अपना क्या हो गया पी पी टू हो गया इधर वाला ना, और ये वाला क्या हो गया पी वन हो गया। ये दोनों क्या है इसके परपेंड, ये खुद परपेंडिकुलर हो ना हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये ये प्लेन देखो यहाँ पे 90 डिग्री है ना, यहाँ पे नीचे 90 डिग्री बनेगा, ऐसे यहाँ पर भी क्या बनेगा 90 डिग्री बनेगा। तो I hope ये मेरी बात समझ पा रहे हो। तो अब देखो होता क्या है कि ये इस प्लेन का जो नॉर्मल वेक्टर ना वो इधर की तरफ आएगा ऐसे, ये क्या हो गया एन वन वेक्टर हो गया, और ये जो पी टू है ना पी टू, इसका जो नॉर्मल वेक्टर होगा वो इसके परपेंडिकुलरली उधर की तरफ जाएगा, ये क्या हो गया एन टू वेक्टर हो गया, ठीक है। अब अगर मैं N one cross N two करूँ, एक्चुअली होता क्या है जैसे मेरे को ये रिक्वायर्ड प्लेन है, ये प्लेन चाहिए। अब ये प्लेन की इक्वेशन वेक्टर फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में क्या होती है R vector dot N vector equal to D, ये होती है, है ना। तो यहाँ पे जो ये है ना ये एन वेक्टर, ये होता है नॉर्मल, ये क्या होता है नॉर्मल वेक्टर होता है। तो मेरे को ना इस प्लेन के परपेंडिकुलर ये नॉर्मल वेक्टर चाहिए, मैं चाहता हूँ कि ये एन वेक्टर मेरे को मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं मिलेगा ये। देखो कैसे मिलेगा, अगर मैं एन वन और एन टू का वो करूँ क्रॉस प्रोडक्ट, तो क्रॉस प्रोडक्ट कैसे काम करता है, एन वन से मैं एन टू की तरफ ऐसे उंगलियां घुमाऊंगा, राइट हैंड थंब रूल लगता है क्रॉस प्रोडक्ट में ना, N one cross N two में। तो मैं एन वन से एन टू की तरफ ऐसे उंगलियां घुमाऊंगा तो मेरा जो राइट हैंड का जो थंब है वो ऐसे क्या आ जाएगा, देखो एन वन एन टू ऐसे है तो इसमें ऐसे उंगलियां घुमाऊंगा तो ये ऊपर की तरफ जाएगा, तो जो N one cross N two आएगा ना वो यहाँ से गुजरने वाला ऐसा वेक्टर बन जाएगा, यहाँ से गुजरने वाला ऐसे ऐसे परपेंडिकुलर वेक्टर बन जाएगा ऐसे, जो कि फाइनली ग्राउंड फ्लोर पर जाके इसके परपेंडिकुलर हो जाएगा। ये वाला वेक्टर क्या है, इसको मैं थोड़ा बाजू में कर देता हूँ, वो तरीका अलग था। ये जो निकला ना क्रॉस प्रोडक्ट करने से, ये क्या है एन वन क्रॉस एन टू है। अब ध्यान से देखो एन वन और एन टू का जो क्रॉस प्रोडक्ट है वो और जो एन वेक्टर है ये, है ना, ये दोनों क्या है पैरेलल ही तो है। ये देखो ये वाला N one cross N two ये और ये एन वेक्टर, ये पैरेलल ही है। तो आपको जो इस प्लेन का रिक्वायर्ड प्लेन का जो नॉर्मल वेक्टर चाहिए ना वो क्या होगा, N one cross N two जाएगा। एन वन कहाँ से आएगा, एन वन यहाँ से मिल जाएगा। देखो यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ना इसकी इसकी इसके डायरेक्शन रेशियोज क्या है, एक दो तीन है ना, तो इसका जो एन वन वेक्टर है वो क्या बन जाएगा, I K plus two J K plus three K cap, ये हो जाएगा।
एन टू वेक्टर दूसरे वाले का, इसका क्या बन जाएगा, एन टू वेक्टर नॉर्मल, ये बन जाएगा three I K plus three J K plus K cap, ऐसा मिल जाएगा, है ना। ये एन वन एन टू आ गया, एन वन एन टू को यहाँ रख देंगे। अब ये डॉट कौन सा, ये क्रॉस प्रोडक्ट है तो इसको हमें डिटर्मिनेंट से सोल्व कर लेंगे, इसकी वैल्यू आ जाएगी। जो डी है अब ये उठा कर मैं यहाँ पर डाल दूंगा तो मेरे को ये अब डी निकालने के लिए जो पॉइंट है ना ये हम सेटिस्फाई करवा देंगे इसके अंदर, तो डी भी हमें मिल जाता है। एक ये प्रोसेस है जो कि अगर पहले से दिमाग में फिट हो जाती है तो आप फटाफट कर सकते हो। अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आई तो कोई दिक्कत नहीं है ना, समझ में आ गई तो बहुत ही बढ़िया, अगर नहीं आई तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको आप थोड़ा बहुत इमेजिन करोगे, थोड़े बहुत और क्वेश्चंस कर लोगे ना तो ये समझ लोगे फिर इस चीज़ को। लेकिन कोई समझ में नहीं आई तो कोई बात नहीं, आपके लिए मैंने ये पहला वाला तरीका बता ही रखा, आप ऐसे कर सकते हो। तो ये हुआ अपना क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब हम देखते हैं next question, question number fourteen. देखो दोस्तों ये question number fourteen, if the points one comma one comma P, ये पी है, and minus three comma zero comma one be equidistant, equidistant मतलब सेम uh, डिस्टेंस रखना, नाम से पता चल रहा है equidistant from the plane this, ये जो दो पॉइंट है वो इस प्लेन से बराबर डिस्टेंस पर है। Then find the value of P, इस पी की वैल्यू बतानी। तो देखो ये जो प्लेन है ना यार, ये अभी कार्टेशियन फॉर्म में नहीं है ना, वेक्टर फॉर्म में है। इसको कार्टेशियन में कन्वर्ट कर लेते हैं, वो ज़्यादा बढ़िया लगता है मेरे को। तो इसको कार्टेशियन में कैसे कन्वर्ट करूँगा, एक तरीका तो ये है कि जो आर वेक्टर है ना, आर वेक्टर ये इसकी जगह मैं रख दूंगा X I K plus Y J K plus Z K K, ऐसा मैं इसमें डाल दूंगा। तो होगा क्या कि जो थ्री आई है ना, अब देखो यहाँ पे क्या डॉट प्रोडक्ट है, डॉट है, तो थ्री आई का आई वाले से, मतलब आई वाले का आई वाले से ही डॉट होता है, आपको पता है, आई वाले का जैसे होगा तो जीरो बन जाएगा। तो थ्री आई का एक्स आई से मिलन होगा तो थ्री एक्स बन जाएगा, थ्री एक्स। फोर जे ये वाई जैसे मिलेगा तो फोर वाई बन जाएगा, क्योंकि जे डॉट जे वन हो जाएगा। तो फिर माइनस ट्वेल्व के ये जेड कैसे मिलेगा तो माइनस का ट्वेल्व जेड हो जाएगा। फिर यहाँ पे प्लस थर्टीन है तो यहाँ पे plus thirteen equal to zero. ये बन गई अपने इस प्लेन की, जो प्लेन दे रखा ना उसकी कार्टेशियन फॉर्म। तो हम क्या करते हैं, ऐसे लंबे तरीके से करना हो तो आर वेक्टर की जगह ऐसे एक एक चीज़ रख के देखते हैं, नहीं तो डायरेक्ट ही कर लो यार। ये जो थ्री आई है वो थ्री एक्स हो गया, फोर जे फोर वाई हो गया, माइनस ट्वेल्व के का माइनस ट्वेल्व जेड हो गया, ठीक है, प्लस थर्टीन प्लस थर्टीन, अगर ये थर्टीन उधर होता तो उधर की तरफ लिख देते, नॉट नॉट एन इशू, ठीक है, ये बन गया। अच्छा यहाँ पर ना एक चीज़ और जान लो कि जैसे कोई प्लेन दे रखा है यहाँ पे, ऐसा समझो कि ऐसा कुछ प्लेन दे रखा है और यहाँ पर कोई पॉइंट दे रखा है एक्स वन वाई वन, क्योंकि यहाँ पे डिस्टेंस का जिक्र हो रहा है ना, इक्वी डिस्टेंट मतलब डिस्टेंस निकालनी है, तो आपको मैं एक डिस्टेंस फॉर्मूला दिखा बता देता हूँ कैसे होता है वो।
तो ये परपें डिस्टेंस मतलब ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस की बात की जा रही है। ये डी का फॉर्मूला क्या होता है, इस प्लेन की इक्वेशन समझो कि ये है A X plus B Y plus C Z equal to D, equal to D है। तो जो डिस्टेंस फॉर्मूला होगा ना वो क्या होगा, मॉडुलस ऑफ ये पॉइंट है ना, ये पॉइंट उठाकर हम इसमें डाल देते हैं, क्या आ जाएगा A X one plus B Y one plus C Z one. देखो रे ये जो आर एच एस में डी है ना वो पहले एल एच एस में आ जाना चाहिए, ये डी को हम इधर लाना पड़ेगा तो इधर आके माइनस डी हो जाएगा, ठीक है। आर एच एस में जीरो बचना चाहिए। नीचे की तरफ क्या आता है, यहाँ पे जो एक्स वाई जेड के जो कोएफिशिएंट्स है ना उनका स्क्वायर का समेशन, मतलब A square plus B square plus C square, ऐसे इसका ये मॉडुलस आ जाएगा। तो ऐसे हम डिस्टेंस फॉर्मूला निकालते हैं। तो यहाँ पर क्या बोल रखा है कि जो प्लेन है ना, ये प्लेन, अब इसको मैं इधर डायग्राम में बता देता हूँ, ये तो अपनी थ्योरी हो गई है ना कि ये फॉर्मूला ऐसे ऐसे काम करता है। अपने वाले क्वेश्चन में क्या है कि ये जो प्लेन है ना, इससे ये पॉइंट भी और ये पॉइंट भी इक्विडिस्टेंट। जैसे इस प्लेन का अगर मैं डायग्राम ऐसे बनाऊँ, इस टाइप से अगर मैं डायग्राम बनाऊँ यूँ, तो ये जो ये है वन वन पी, समझो कि ये यहाँ पर है one comma one comma P, तो इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये, और जो ये पॉइंट है minus three comma zero comma one, ये समझो यहाँ पर है minus three comma zero comma one, इसकी इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर है, तो हमें ये निकालना पड़ेगा, है ना, ये भी डिस्टेंस निकालनी पड़ेगी ये भी निकालनी पड़ेगी, दोनों को डिस्टेंस को बराबर रखना पड़ेगा, तब जाके पी की वैल्यू आएगी, ठीक है। तो अब मैं इस काम को अगले पेज में करता हूँ और आपको बताता हूँ, देखो कैसे करेंगे। तो यहाँ पर काम आसान बनाने के लिए ना मैं ये जो वन वन पी की इस प्लेन से जो डिस्टेंस है इसको मैं डी वन बोल देता हूँ, और माइनस थ्री जीरो वन इसकी इस प्लेन से जो डिस्टेंस है इसको मैं डी टू बोल देता हूँ। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पर क्या दे रखा है, इक्वी डिस्टेंट दे रखा है, इक्वी डिस्टेंट है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ये जो डी वन डिस्टेंस है वो और जो डी टू डिस्टेंस है वो दोनों क्या होगी, बराबर होगी। डी वन की वैल्यू कैसे निकालूंगा, डी वन की वैल्यू इस पॉइंट से इस प्लेन की डिस्टेंस, तो यहाँ पर ये डिस्टेंस फॉर्मूला काम आएगा, ये डिस्टेंस फॉर्मूला, तो इधर ये डिस्टेंस फॉर्मूला लगेगा एल एच एस में, ठीक है, इधर भी लगेगा। और जो डी टू है ना इस पॉइंट से इस प्लेन की डिस्टेंस, इधर आर एच एस में भी डी टू की जगह आर एच एस में भी लगेगा डिस्टेंस फॉर्मूला। देखो सबका पहले न्यूमरेटर बना लेते हैं। न्यूमरेटर में क्या आएगा, डी वन मतलब ये वन वन पी उठाकर हम इस प्लेन में डाल देंगे, ऐसे तो करते हैं ना, ये X one Y one Z one उठा के इसमें डाल देते हैं तो ऐसे हमें न्यूमरेटर मिल जाता है। तो अच्छा ये देख लेना प्लेन में आर एच एस में जीरो होना चाहिए, हाँ यहाँ तो आर एच एस में जीरो है, कोई दिक्कत नहीं है। वन वन पी उठाओ, एक्स की जगह वन डाल दो, वाई की जगह भी वन और जेड की जगह ये पी आ जाएगा। तो कैसा मिलेगा, देखो यहाँ पर क्या मिलेगा, थ्री एक्स तो थ्री वन हो जाएगा, तो थ्री हो गया। फोर इंटू वाई, वाई की जगह वन है तो क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। फिर माइनस ट्वेल्व जेड, जेड की जगह पी तो माइनस ट्वेल्व पी हो गया। फिर क्या प्लस थर्टीन, तो यहाँ पर क्या प्लस का थर्टीन आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, ये हो गया। अच्छा नीचे की तरफ क्या आएगा, नीचे की तरफ आएगा वो under root A square plus B square plus C square. तो यहाँ पे एक्स के साथ क्या है तीन, इसके साथ चार और इसके साथ माइनस बारह है, तो under root of और तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ आ जाएगा, फिर चार का स्क्वायर यहाँ पे सोलह बन जाएगा और माइनस बारह का स्क्वायर वन फोर्टी फोर आ जाएगा। अच्छा इधर की तरफ आओ, ऊपर की तरफ, तो अब इधर डी टू या डी टू डिस्टेंस है ना, वो इसका फॉर्मूला यहाँ पर है। इसमें क्या करते हैं, ये पॉइंट उठाओ और इस इक्वेशन में डाल दो, तो माइनस थ्री उठाकर मैं एक्स की जगह डाल दूंगा तो थ्री इंटू एक्स की जगह माइनस थ्री, तो कितना हो जाएगा माइनस नाइन। अब मैं ये जो जीरो है ना, ये जीरो जीरो उठाकर यहाँ पर रख दूंगा तो वाई की जगह, तो क्या बन जाएगा प्लस का जीरो। उसके बाद ये जो जेड कोऑर्डिनेट है वन, वो उठाकर मैं यहाँ पर डाल दूंगा तो माइनस ट्वेल्व इंटू वन, ये माइनस का ट्वेल्व आ जाएगा। फिर लास्ट में थर्टीन, तो यहाँ पे प्लस का थर्टीन डिवाइड बाई नीचे की तरफ क्या आएगा, नीचे भी वही आता है A square plus B square plus C square, जो इसके नीचे आए ना वही इसके नीचे आ जाएगा, मतलब nine plus sixteen plus one forty four. इसको तो आप इधर से कट कर सकते हो। देखो दोस्तों ध्यान रखना, यहाँ पर क्या लगा के चल रहे हैं, मॉडुलस लगा के चल रहे हैं, इसको मत भूलना, इसका ना बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है यहाँ पर। तो इधर देखो क्या बनेगा, ये इसको सोल्व करेंगे, ये नीचे वाला तो कट गया, न्यूमरेटर न्यूमरेटर बच गया, तो यहाँ पर कितना बचेगा, आ, ये three plus four seven, seven और थर्टीन ट्वेंटी, तो इधर बचा ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व पी, इसका modulus equal to R H S में क्या है, थर्टीन माइनस ट्वेल्व वन है प्लस का, प्लस का वन और माइनस का एट, ये सॉरी माइनस का नाइन है, ये माइनस का माइनस का एट बचेगा उसका मॉडुलस, तो इसका मॉडुलस क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, माइनस एट का मॉडुलस तो एट हो ही जाएगा। अब देखो दोस्तों आप इसको देखो और इसको देखो, हमें अब पी की वैल्यू बतानी है, पी की वैल्यू तो मॉडुलस के भी अंदर है, और आपको पता है कि जब जब हमने मॉडुलस हटाया है तब तब हमने प्लस और माइनस दो केसेस लिए हैं उसको हटाने के साथ में। इसका मतलब क्या होता है, देखो यार ये मैं यहाँ पे ना ये जो अंदर वाला नंबर है इसकी जगह उंगली रख लेता हूँ ऐसे। अब इस उंगली के बाहर क्या लगा मॉडुलस, तो इस यहाँ पे जो भी नंबर होगा अंदर की तरफ, समझ लो एक्स है, तो उसकी वैल्यू आठ के बराबर है। तो अंदर वाला जो है ना, अंदर वाला प्लस का एट भी हो सकता है और माइनस का एट भी हो सकता है, क्योंकि अंदर कुछ भी हो उस पर तो मॉडुलस लगा के आंसर आठ बना होगा, तो अंदर वाला प्लस का आठ भी हो सकता है और माइनस का आठ भी हो सकता है। तो यहाँ से जब मैं मॉडुलस हटाऊंगा तो वो सारी चीज़ें बाहर आ जाएगी, ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व पी, ये प्लस माइनस आठ में से कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ से अब दो कैटेगरी बन जाएगी, तो क्या क्या हो जाएगा, twenty minus twelve P equal to eight और इधर twenty minus twelve P equal to minus eight. इसको सोल्व कर लेते हैं, ये आठ इधर आ जाएगा, बारह उधर चला जाएगा, तो आठ इधर आके माइनस होगा तो यहाँ पे ट्वेल्व और ये उधर चला गया तो ट्वेल्व पी, यहाँ से पी की वैल्यू आ गई वन। अच्छा इसको सोल्व करें, ये ट्वेल्व पी उधर चला गया और ये आठ इधर आ गया, तो बीस प्लस आठ हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा ये।
तो ये बारह जब इसमें डिवाइड करेंगे तो चार का डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे सात, यहाँ पे कितना बचेगा तीन, तो डिवाइड में आ गया पी, पी की वैल्यू क्या आ गई सेवन बाई थ्री। तो ये दो वैल्यूज़ आ गई। अगर आपकी बुक में इनके अलावा कोई और आंसर दे रखा हो तो उसको करेक्ट कर लेना, करेक्ट वैल्यू यही है one and seven by three. ठीक है दोस्तों, तो ये तो एक आसान क्वेश्चन था, यहाँ पर तो ये इस वर्ड से काम बन गया इक्विडिस्टेंट। तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के इसकी इससे डिस्टेंस निकाल ली, फिर डिस्टेंस निकाल ली, दोनों को बराबर रख दिया, मॉडुलस आया तो दो केस बना के सोल्व कर लिया। ठीक है, तो ये हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो दोस्तों, ये है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। यहाँ पर बोला है find the equation of the plane passing through the line of intersection of the planes. देखो यहाँ पर कभी भी आ जाए ना इंटरसेक्शन ऑफ the planes, भले ही कई बार लाइन लिखा होता है कई बार नहीं लिखा होता है, लेकिन मतलब वही होता है, लाइन यहाँ पे अंडरस्टूड होता है कि लाइन ऑफ इंटरसेक्शन ही होगा। लेकिन कभी भी क्वेश्चन में ये आ जाए ना इंटरसेक्शन ऑफ the planes, तब आपको जो प्रोसेस बताऊंगा हमेशा वही लगता है, फिक्स है ना, हंड्रेड परसेंट फिक्स। तो find the equation of the plane passing through the line of intersection of the planes this and this and also parallel to X axis. हमें एक ऐसा प्लेन बताना है जो, जो कि ये जो प्लेन दिख रहे हैं ना आपको, ये वाले जो दोनों प्लेन है इनका ये जो इंटरसेक्ट होंगे ना, जैसे ये प्लेन ऐसे इंटरसेक्ट होते हैं तो बीच में क्या बना लेते हैं, लाइन बना लेते हैं, ऐसे ऐसे एक लाइन बना लेते हैं ऐसे। ठीक है, तो उस लाइन से ही ये नया वाला प्लेन गुजरेगा, पहली बात। दूसरी बात, जो नया वाला प्लेन होगा वो किसके पैरेलल होगा, एक्स एक्सिस के पैरेलल भी होगा। तो ऐसे ये एक्स एक्सिस के पैरेलल वाली चीज़ बाद में देखेंगे, पहले इसको देखते हैं। ये वाला प्लेन और ये वाला प्लेन, इनको मैं लिख के देखो थोड़ा सेट करने की कोशिश करता हूँ। चलो इनको मैं डायग्राम बना ही लेता हूँ। देखो ऐसा है कि ये वाला जो प्लेन है ना, ये ऐसा है, इधर की तरफ बना लिया ऐसे, ठीक है। और जो दूसरा वाला प्लेन है वो इधर आर एच एस में बना रहा हूँ मैं, तो यहाँ से ऐसे लाइन खींच लेता हूँ, ऐसे बन गया और ये ऐसे बन गया। ये ये वाला जो प्लेन है ना, ये पी वन है, दिस इज़ पी वन, और ये वाला प्लेन पी टू है। पी वन ये वाला हो गया, ये क्या है, R vector dot I plus J plus K cap equal to one है, तो ये इक्वल टू वन। अब यार इसको ना ये वेक्टर फॉर्म में ज़्यादा ऐसे आ, मतलब सही नहीं लगता, इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं कार्टेशियन में। तो कार्टेशियन में क्या होगा, ये जो आई जे के है ना, इनका ऑप्शन क्या है, एक एक एक। तो कार्टेशियन में जब हम लिखेंगे ना तो उसमें आ जाएगा एक्स के साथ एक, वाई के साथ एक, जेड के साथ एक, मतलब X plus Y plus Z ऐसे आ जाएगा। या फिर आप और डीपली समझना चाहो तो आर वेक्टर की जगह, आर वेक्टर की जगह क्या रख दो, आर वेक्टर वेरिएबल होता है ना, तो इसकी जगह आ जाएगा X I cap plus Y J cap plus Z K cap. फिर डॉट प्रोडक्ट करवा देंगे तो जो मैं लिख रहा हूँ वही हमें मिलेगा। आई का कोएफिशिएंट एक है तो एक एक्स प्लस जे का भी एक है तो एक वाई, के का भी एक है तो एक जेड इक्वल टू वन। इस वन को एल एच एस में ले आओ, क्या हो जाएगा X plus Y plus Z minus one equal to zero. ये अपना प्लेन नंबर वन हो गया, इधर वाला। प्लेन नंबर टू ये है, तो इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। ये क्या है, R vector dot Two i plus three j minus k cap plus four equal to zero. तो यहाँ पर क्या करेंगे, आर वेक्टर की जगह वही रखूँगा एक्स आई वाई जे और जेड के, इसके साथ डॉट कराऊंगा, तो इससे बढ़िया डायरेक्ट ही लिख देता हूँ। यहाँ पे टू आई है ना, तो इसका बन जाएगा टू एक्स, थ्री आई है तो ये बाहर आर आर लगा हुआ है ना, ऐसे डायरेक्ट नहीं करते हैं, वैसे बाहर आर है तो वो पूरा प्रोसेस तो वही है, बैकग्राउंड में वही काम हो रहा है, लेकिन मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ। थ्री जे का क्या बन जाएगा, थ्री वाई माइनस के का माइनस जेड प्लस फोर, यहाँ पे प्लस फोर पहले से इधर ही है, ठीक है, बढ़िया है, ये हो गया प्लस फोर, यहाँ पे प्लस है, ये फोर हो गया, ठीक है, ये नाइन नहीं ये फोर है, तो इसको मैंने कर दिया हाईलाइट। यहाँ पर ये पी वन है, यहाँ पर पी टू है। अब देखो ये जब दो प्लेन ऐसे इंटरसेक्ट करते हैं ना, तो दो प्लेन का जो इंटरसेक्शन होता है ना वो पॉइंट नहीं होता है, एक पॉइंट पे नहीं मिलते, लाइंस थोड़ी है, ये तो प्लेन है, तो प्लेन जब भी मिलते हैं ना एक लाइन बना लेते हैं। ये क्या है, ये है लाइन ऑफ इंटरसेक्शन, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम, लाइन ऑफ इंटरसेक्शन। इसी लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से अपना नया वाला प्लेन गुजर रहा है। The equation of the plane passing through line of intersection of this and this, ये पी वन और पी टू के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन नया प्लेन गुजर रहा है। तो नए प्लेन का जो डायग्राम है उसको मैं यहीं कहीं पे बना देता हूँ, समझो कि नए प्लेन का डायग्राम यहाँ बना लेता हूँ, ऐसे ऐसे कुछ है नए प्लेन का डायग्राम, ठीक है, ऐसे। ये जो नया वाला प्लेन है रेड कलर से जो मैंने बनाया है ये है ना, ये ऐसे समझ लो आप, ये चाहते हैं हम, ये है न्यू प्लेन, हम चाहते हैं कि इसकी इक्वेशन मिल जाए। देखो दोस्तों याद रखना हमेशा, जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है एक P1 और P2 पहले से दे दिया जाएगा और आपको एक नया प्लेन पूछा जाएगी जो कि intersection of the planes P1 और P2 इन दोनों के इंटरसेक्शन से गुजरेगा नया वाला प्लेन, उसकी इक्वेशन पूछी जाएगी। उस न्यू प्लेन की इक्वेशन हमेशा सेम फॉर्मेट में लिखी जाती है फैमिली ऑफ प्लेन्स के जरिए। वो फैमिली ऑफ प्लेन्स क्या होती है, यहाँ पे आपको P1 दे दिया जाएगा, P2 दे दिया जाएगा, इन्हीं के कॉम्बिनेशन से न्यू प्लेन निकाल P1 plus lambda P2 equal to zero, ठीक है, क्या है P1 plus lambda P2 equal to zero, याद रखना हमेशा। जब भी दो प्लेन का एक इंटरसेक्शन हो वहाँ से नया प्लेन गुजरेगा, उसकी इक्वेशन आपको ये ही लिखनी है, समझ गए। तो अब यहाँ पर क्या है P1 और P2, तो P1 की वैल्यू ये डाल देता हूँ मैं, ये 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 P1 ही तो है, ये उठा के मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। इधर जो आर एच एस में वन था ना वो भी हमें नहीं नहीं छोड़ना यहाँ पे, उसको भी एल एच एस में ले आया। अब ये जो L H S L H S है ना इसका ओनली वो यहाँ पे मैं डाल दूंगा, क्या है x plus y plus z minus one, यहाँ पे जाएगा x plus y plus z minus one, फिर प्लस लेमडा, पी टू की जगह ये आ जाएगा, इधर तो आर एच एस में पहले से जीरो था, ये यहाँ पे रख दूंगा, तो क्या मिल जाएगा two x plus three y minus z plus यहाँ पे फोर इक्वल टू जीरो। अच्छा अब इसको थोड़ा सा हम एडजस्ट कर लेते हैं, मतलब एक्स वाली चीज़ें एक तरफ, वाई वाली एक तरफ, ऐसे, तो एक तरफ मतलब एक्स वाली एक जगह, वाई वाली एक जगह ऐसे। तो यहाँ पर एक्स है, यहाँ पे लेमडा है बाहर ने, यहाँ पर भी एक्स है लेकिन ये टू एक्स है और बाहर लेमडा भी है, तो भूलना मत बाहर लेमडा है। तो एक्स का कोएफिशिएंट क्या हो जाएगा, यहाँ पर वन, प्लस यहाँ पर टू और लेमडा मल्टीप्लाई में तो टू लेमडा, फिर वाई, यहाँ पे वाई का कोएफिशिएंट क्या है वन, इधर वाई का कोएफिशिएंट क्या है अंदर तो तीन है और बाहर लेमडा है, तो ये ब्रैकेट खुलेगा तो थ्री लेमडा वाई ऐसा बन जाएगा, तो कोएफिशिएंट क्या देगा थ्री लेमडा, तो ये बन गया। फिर बाद में अब लगाऊंगा प्लस, जेड का कोएफिशिएंट क्या होगा, जेड का कोएफिशिएंट यहाँ पर कितना वन, और इधर की तरफ देखो माइनस जेड तो यहाँ है और बाहर लेमडा, तो ये बन जाएगा माइनस लेमडा जेड, कोएफिशिएंट आ जाएगा माइनस लेमडा, ये हो गया। एक्स वाली चीज़, वाई वाली चीज़, जेड वाली चीज़। अब कांस्टेंट भी लिख लेता हूँ, यहाँ पर क्या माइनस एक, तो कौन, और यहाँ पर क्या है लेमडा इंटू चार, तो ऐसा लिख लेता हूँ, पहले ये लिख लेता हूँ, ये प्लस का है ना, four lambda into four, four lambda, और इधर वाला कांस्टेंट क्या माइनस वन, माइनस वन, ऐसा हो गया, four lambda minus one equal to zero. तो ये एक्स वाई जेड वाली चीज़ है और यहाँ पर ये फोर लेमडा, ये कांस्टेंट चीज़ है। तो ये मिला हमें नए प्लेन की इक्वेशन। अब देखो इस प्लेन की जो इक्वेशन है ना, यहाँ से मैं एक बार आ, मतलब थोड़ा आगे काम आएगा, लेकिन मैं पहले लिखवा देता हूँ। इसके जो डायरेक्शन रेशियोज है, इसके डायरेक्शन रेशियो क्या है वो यहीं पे लिख लो। जो एक्स के साथ है, वाई के साथ है, जो जेड के साथ है ना, इनके कोएफिशिएंट वही इसके डायरेक्शन रेशियो होंगे। क्या है वन प्लस टू लेमडा, इसके वन प्लस थ्री लेमडा और ये वन माइनस लेमडा, ये ये और ये, ये इस प्लेन के डायरेक्शन रेशियो है। अभी आगे काम में आएंगे। तो अब मैं यहाँ पे जो आगे की चीज़ क्या बची हुई है कि जो नया वाला प्लेन है ना वो यहाँ तक तो हो ही गया, और क्या बोला the find the equation of the plane this is passes through, ये सब हो गया, and parallel to X axis. जो नया वाला प्लेन है, न्यू प्लेन, ये एक्स एक्सिस के पैरेलल भी है, है ना। अब इस चीज़ को मैं आगे अगले वाले पेज में डायग्राम बना के समझाता हूँ आपको। तो बात यह है कि अपना जो न्यू प्लेन है that is parallel to X axis, वो एक्स एक्सिस के क्या है, पैरेलल है, ठीक है। तो देखो इसका डायग्राम से ऐसे समझते हैं कि यहाँ पर तो वही हो गया अपना वाई और जेड, और एक्स एक्सिस अपना इधर की तरफ होगा। अभी मैं नहीं बना रहा, अभी मैं ये वाई एक्सिस बना लिया, जेड एक्सिस बना लिया, और जो एक्स एक्सिस है ना वो ऐसे समझ लो, यहाँ पे जो मैंने ऐसा ढक्कन रख दिया ना ऐसे, ये अपना क्या है एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये वाला, इसकी छाया नहीं, छाया को मत देखो आप। तो यार अब अपना एक्स एक्सिस ये है ढक्कन, अपना जो न्यू प्लेन है ना, न्यू प्लेन वो इस एक्स एक्सिस के पैरेलल है। समझो कि वो अपना न्यू प्लेन यहाँ पर है, यार ऐसे आपको दिखेगा नहीं, थोड़ा इधर खींच लेता हूँ ना, यहाँ पर है एक्स एक्सिस ऐसे है, तो वो अपना न्यू प्लेन ऐसे। अब देखो न्यू प्लेन ऐसे भी हो सकता है, ऐसे इसके चारों तरफ ऐसे घूम भी सकता है। हाँ, एक्स एक्सिस ऐसे खड़ा है तो अपना जो प्लेन है वो भी इस प्लेन के ऐसे खड़ा बनेगा, ऐसे ये कहीं पर भी हो सकता है अपना प्लेन, हम हमेशा होगा इस एक्स एक्सिस के पैरेलल, ठीक है। हाँ, ऐसे नहीं होगा कि वो ऐसे जाके इसको काट दे, ऐसे नहीं होगा। एक्स एक्सिस ऐसे खड़ा है ना, वाई और जेड के पैरेलल है, सॉरी परपेंडिकुलर है, तो अपना ये जो प्लेन होगा ये भी एक्स एक्सिस के पैरेलल ऐसे बनेगा। अब इसमें समझने वाली बात क्या है, देखो एक्स एक्सिस ऐसे ऊपर की तरफ जा रहा है, और जो प्लेन होता है ना प्लेन, कोई भी मैं प्लेन लूँ ऐसे, यार ये वाइट कलर में आई थिंक आपको दिख रहा होगा ना, ऐसे डिस्टिंग्विश कर पा रहे हो आप।
तो कोई भी जो प्लेन होता है ना, जब समझो कि ये प्लेन है, इस प्लेन की डायरेक्शन का मतलब क्या है? डायरेक्शन का मतलब होता है इसके परपेंडिकुलर, ऐसे जैसे प्लेन ऐसे है ना, तो इसके परपेंडिकुलर ये है इसकी डायरेक्शन। प्लेन की डायरेक्शन हमेशा उसके परपेंडिकुलर देखी जाती है, ठीक है। यहाँ पर जो मैंने बताया ना आपको, ये ये जो डायरेक्शन रेशियो चाहिए कि एक्स के साथ, वाई के साथ, जेड के साथ, ये किसके डायरेक्शन रेशियो है? प्लेन के तो है, लेकिन प्लेन की किस चीज़, कौन सी डायरेक्शन? तो जो प्लेन होता है ना उसके परपेंडिकुलर, जैसे जो अपना नया वाला प्लेन है, तो नया वाला प्लेन समझो कि ऐसा कुछ है उसका डायग्राम, तो इसका जो, इसके जो परपेंडिकुलर जो वेक्टर होगा ना, ये ये जो एन वेक्टर होगा इसके परपेंडिकुलर, उसके हैं ये डायरेक्शन रेशियोज, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर एक्स एक्सिस को बना लेता हूँ फाइनली। सब चीज़ों को हम अब मिक्स करने वाले हैं। ये क्या हो गया अपना एक्स एक्सिस हो गया, इसी के पैरेलल अपना प्लेन है नया वाला। तो नया वाला जो प्लेन है उसको मैं यहाँ कहीं पे ऐसे बना लेता हूँ, थोड़ी फीलिंग के लिए ऐसे इसके पैरेलल, एक्स एक्सिस के पैरेलल खींच रहा हूँ मैं। हम्म, ऐसे बना लिया, ऐसे बना लिया, ऐसे बना लेता हूँ, है ना। ये अपना क्या है, this is our new plane, ठीक है। अब देखना, वैसे यार इसकी ना एक मैथमेटिकल कंडीशन होती है, वो मैं कंडीशन लिख के भी आगे बढ़ सकता हूँ, लेकिन आप फील करो ना यार, मज़ा कब है, मज़ा तो वही है, फीलिंग में ही है मज़ा तो। तो अब देखो यार मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि ये जो न्यू प्लेन है ना, इसका परपेंडिकुलर वेक्टर किधर जाएगा, तो समझो कि यहाँ पर वो ऐसे बना और परपेंडिकुलर वेक्टर इसका ऐसे निकलेगा, है ना, इसके परपेंडिकुलर निकलेगा नहीं निकलेगा, ये क्या आ गया न्यू प्लेन के परपेंडिकुलर ये निकल गया एन वेक्टर। अच्छा इसके डी आर क्या है, इसके डी आर क्या होंगे, यहाँ पर अभी लिखे ना, ये प्लेन के परपेंडिकुलर, इस एन वेक्टर का संबंध किससे है, न्यू प्लेन से, है ना, इसी का नॉर्मल वेक्टर ये, इसी का नॉर्मल वेक्टर ये है, this is normal vector of plane, ये प्लेन का नॉर्मल वेक्टर है एन वेक्टर जो इस प्लेन के परपेंडिकुलर बना है। इसके डी आर क्या है, तो वो न्यू प्लेन वाले डी आर आएंगे इसके, कौन से ये one plus two lambda, one plus three lambda और वन माइनस लेमडा। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ one plus two lambda, one plus three lambda and one minus one minus lambda, ठीक है ना, यही है ना, हम्म, दो तीन माइनस एक, हाँ दो तीन माइनस एक यही है, इसके जो डायरेक्शन रेशियोज है ना वो यही है, ठीक है। अच्छा अब देखो यार एक चीज़ यहाँ पर हो रही है, आप नोटिस करो, एक्स एक्सिस और प्लेन तो पैरेलल है, प्लेन के ये जो एन वेक्टर ये प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो ये एक्स एक्सिस के भी क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? देखो न्यू प्लेन और एक्स एक्सिस ये आपस में पैरेलल है, तो ये मतलब इनकी डायरेक्शन वगैरह काफ़ी हद तक सेम है। तो न्यू प्लेन और एक्स एक्सिस पैरेलल है, कोई चीज़ अगर न्यू प्लेन के परपेंडिकुलर है तो वो एक्स एक्सिस के भी क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी। समझ रहे हो मेरी बात? ये तो ये पैरेलल की तो यही तो बात होती है यार, कोई भी दो चीज़ आप दुनिया में कोई सी भी दो चीज़ पैरेलल उठा लो, वो पैरेलल है ना, तो कोई एक तीसरी चीज़ आएगी जो कि इनमें से एक भी चीज़ के परपेंडिकुलर है, तो वो दूसरी चीज़ के भी क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर हो जाएगी। ये अपना प्लेन, प्लेन और ये एक्स एक्सिस ये आपस में क्या है, पैरेलल है।
ये जो नॉर्मल वेक्टर निकला है इस न्यू प्लेन के परपेंडिकुलर निकला है, तो इस एक्स एक्सिस के भी क्या होगा, ये परपेंडिकुलर होगा। यहाँ पर भी ये क्या बना के चलेगा, इसके साथ परपेंडिकुलर बना के चलेगा। तो एक टाइप से इसका जो नॉर्मल वेक्टर है वो और जो एक्स एक्सिस है ये, ये क्या हो जाएंगे, परपेंडिकुलर हो जाएंगे। नॉर्मल वेक्टर के तो डी आर मैंने यहाँ पे लिख लिया है, नॉर्मल वेक्टर के डी आर उस न्यू प्लेन के ही डी आर होते हैं, ठीक है। तो एक्स एक्सिस के डी आर क्या होते हैं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। तो देखो एक्स एक्सिस मतलब एक्स एक्सिस की साइड में हम क्या लिखते हैं, आई कैप ही लिखते हैं ना ओनली। एक्स एक्सिस की तरफ क्या लिखते हैं हम, only I cap. I cap को आप थोड़ा एक्सपो मतलब पूरा एक्सपेंड करके सीखोगे तो I cap plus zero into J cap plus zero into K cap, आप इसको ऐसे लिख सकते हो। तो इसके डी आर क्या हो जाएंगे, आई का कोएफिशिएंट एक, जे का कोएफिशिएंट जीरो और इधर जे का कोएफिशिएंट जीरो हो जाएंगे इसके डी आर, ठीक है। तो डी आर एक्स एक्सिस के क्या होंगे, वन जीरो जीरो ऐसे हो गए। तो यहाँ पर जो न्यू प्लेन है, न्यू प्लेन का जो नॉर्मल वेक्टर है उसके डी आर क्या है, जो एन वेक्टर है उसके डी आर क्या है, ये one plus two lambda, one plus three lambda and one minus lambda. और जो अपना ये एक्स एक्सिस है ना, कौन सा एक्स एक्सिस, उसके डी आर क्या है, ये one zero zero one zero zero. याद रखना हमेशा एक्स एक्सिस के डी आर होते हैं one zero zero, Y axis के होते हैं जीरो वन जीरो क्योंकि इसमें जे कैप आ जाता है, और जेड एक्सिस के इसमें के कैप आता है तो उसमें आता है जीरो जीरो वन, तीसरा वाला उसमें वन होता है, बाकी सब जीरो, ये है। और यहाँ से डायग्राम से क्लियर हो गया, यहाँ पर बाई, यहाँ पे लिख देता हूँ बाई डायग्राम कि जो एन वेक्टर है और जो ये एक्स एक्सिस है ये क्या होते हैं, परपेंडिकुलर है। यहाँ पर परपेंडिकुलर, तो यहाँ पर इनका जो वो एक कंडीशन होती है ना, परपेंडिकुलरिटी वाली कंडीशन, कंडीशन वो कंडीशन क्या होती है, इनका जो डी आर का जो वो होता है ना, क्या बोलते हैं यार, प्रोडक्ट प्लस जोड़ देते हैं तो वो आंसर जीरो आता है। मतलब ये A one A two plus B one B two plus C one C two equal to zero. A one मतलब ये और ए टू मतलब ये है ना, दोनों का पहला पहला यहाँ पर आ जाएगा। तो one plus two lambda into one, तो one plus two lambda into one, फिर plus B one B two दूसरा दूसरा, तो यह आ जाएगा one plus three lambda into zero, कोई मतलब नहीं है। सी वन सी टू तीसरा तीसरा, one minus lambda into zero, one minus lambda into zero बराबर जीरो, ऐसा है। तो देखो दोस्तों यही कंडीशन थी जो कि मैं आपको स्टार्टिंग में भी बता सकता था, क्योंकि यार one plus two lambda, one plus three lambda ये तो पहले ही आ गए थे, ये रहे। और फिर बोला एक्स एक्सिस के पैरेलल, तो ये एक्स एक्सिस के क्या हो जाते हैं फिर वन जीरो जीरो हो जाएंगे, डायरेक्ट डॉट करा। ये फॉर्मूला भी बता सकता था, लेकिन आ, मेरे को लगा कि यार आपको ना ये चीज़ जाननी चाहिए ना, एक्सप्लेन आपको ऐसे इस तरीके से आपको मिलना चाहिए।
तो ये कंडीशन मैंने लगा दी। तो अब क्या बन जाएगा, इनको सोल्व कर लेंगे, वन प्लस टू लेमडा का वन प्लस टू लेमडा, और ये तो जीरो जीरो तो ख़त्म हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। यहाँ से लेमडा की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन बाई टू। ये लेमडा की वैल्यू उठाकर मैं अपना जो प्लेन था ना, जो हमने ऐसे P one plus lambda P two ऐसा करके निकाला था, उसमें लेमडा ये ऐसे बच गया था, है ना, ये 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 यहाँ पर, तो यहाँ पर रख दूंगा मैं लेमडा की वैल्यू। तो एक काम करता हूँ यार, इस प्लेन को मैं अगले पेज पे लिख लेता हूँ और फिर लेमडा की वैल्यू उस पर डालता हूँ, ठीक है। तो देखो दोस्तों, ये मैंने न्यू प्लेन की इक्वेशन लिख ली है, पिछले वाले पेज से इधर छाप ली मैंने। लेमडा की वैल्यू माइनस हाफ डाल दूंगा, तो देखो one plus two lambda zero है ना, तो ये वाला जीरो बन जाएगा। वैसे आप डालोगे ना तो ये टू इंटू ये माइनस हाफ, फिर दो से दो कट जाएगा, वन माइनस वन जीरो बन जाएगा, तो ये जीरो इंटू एक्स ही बनेगा, क्योंकि यहीं से तो ये वैल्यू निकली है, one plus two lambda zero है, तो यहाँ पर भी one plus two lambda zero हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर ये जीरो नहीं बनेगा, यहाँ पर लेमडा की वैल्यू प्रॉपर डालनी पड़ेगी। क्या बन जाएगी, वन, यहाँ पे थ्री लेमडा, लेमडा की जगह माइनस हाफ, तो ये माइनस थ्री का हाफ बन जाएगा, माइनस थ्री बाई टू, उसके साथ में y plus one minus lambda, lambda की जगह माइनस हाफ तो बन जाएगा प्लस का हाफ, क्योंकि माइनस लेमडा ना, जेड प्लस यहाँ पे फोर लेमडा है, तो फोर लेमडा की जगह माइनस हाफ, तो माइनस और ये हाफ लगा दिया, minus one equal to zero. तो जीरो इंटू एक्स ये तो जीरो हो गया, ख़त्म हो गया, इसको छोड़ो आप। यहाँ पर क्या बनेगा, ये टू इधर, तो टू माइनस थ्री, ये मतलब एक माइनस डेढ़ है तो आधा बच जाएगा माइनस का, minus half y plus one plus half, ये थ्री बाई टू जेड हो गया, ऐसा हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अच्छा इसको सोल्व करो, इसको सोल्व कर लो, चलो ये दो इसको काटेगा तो दो, minus two minus one, minus का तीन यहाँ है, उसको आर एच एस में भेज दूंगा, तो आर एच एस में जाके क्या बन जाएगा, ये तीन ऐसे बन जाएगा। अब यहाँ पर एल सी एम ले लो, आके इसको सोल्व कर लेते हैं। तो एल सी एम तो देखो यहाँ पर भी टू टू, तो टू एल सी एम हो जाएगा, ये कितना हो गया minus y plus three z equal to two, तो टू सॉरी इधर की तरफ थ्री है, सॉरी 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 यहाँ पे थ्री है, ये उधर चला जाएगा तो minus y plus three z equal to six हो गया। ये होगी प्लेन की इक्वेशन। आप चाहो तो इन दोनों को उधर की तरफ भी ले जा सकते हो, तो इधर की तरफ जीरो बच जाएगा, उधर जाके वाई जाके प्लस का हो जाएगा, वाई थ्री जेड जाके माइनस का, माइनस थ्री जेड प्लस उधर पहले से है ही सिक्स, ये हो जाएगा, ठीक है। कोई से भी बोल दो बाद में तो मतलब बन ही जाएगा। तो I hope दोस्तों ये जो क्वेश्चन आपको समझ में आया है। यहाँ पर हमने मेन तो देखो इस चीज़ को यूज़ में लिया है कि line of sorry line of intersection of planes. जब भी दो प्लेन्स का इंटरसेक्शन से नया प्लेन गुजरे, जैसे यहाँ पर ब्लू ब्लू वालों के इंटरसेक्शन से ये जो रेड वाला नया प्लेन गुजरा ना, उस प्लेन की इक्वेशन आपको पी वन पी टू पुराने वाले प्लेन्स की मदद से ही निकालनी होती है। तो किसी एक के साथ में हम लेमडा लगा सकते हैं, ये लेमडा हम पी वन के साथ भी, भी लगा सकते थे, ठीक है। तो किसी एक के साथ लेमडा लगा दो और ऐसे लिख दो, ये नए प्लेन की इक्वेशन होती है। बस इसमें लेमडा हमें पता नहीं होता। लेमडा पता करने के लिए यहाँ पर अलग कंडीशन दे रखी है कि जो नया वाला प्लेन है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल भी होगा। तो एक्स एक्सिस के जो डायरेक्शन रेशियोज है वो क्या है, एक्स एक्सिस के हैं वन जीरो जीरो, और जो प्लेन के डायरेक्शन रेशियो हैं ये, इनका मैं डॉट करवा के आंसर जीरो रख दूंगा, मतलब वो मल्टीप्लिकेशन, उससे लेमडा की वैल्यू मिल जाएगी, वो अगेन प्लेन में डाल दूंगा, ठीक है। तो ये हो गया अपना क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देखो दोस्तों question number sixteen, if O be the origin, O origin है, and the coordinates of P be one comma two comma minus three, ये पॉइंट अपना पी हो गया। Then equation of the plane passing through P, इस पी पॉइंट से गुजरने वाला प्लेन बताना है, and perpendicular to O P, वो जो प्लेन है ना वो इस ओ पी के परपेंडिकुलर है, तो या फिर ओ पी उस प्लेन के परपेंडिकुलर है, बात एक ही है। यहाँ पर थोड़ा डायग्राम बना के समझते हैं, देखो चीज़ों को, ये ऐसा कुछ बना लेते हैं, एक रफ डायग्राम, ये एग्जैक्ट डायग्राम कौन सा हम बनाते हैं, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है एंड ये जेड एक्सिस है। अपना जो प्लेन है ना, जो प्लेन जो जिस जिस प्लेन की इक्वेशन हमें बतानी है ना, find then the equation of the plane passing through this, वो हमें फाइंड करना है। यहाँ पर मैंने फाइंड लिखना भूल गया मैं, देन फाइंड यहाँ पर बीच में क्या जाएगा एफ I N D आ जाएगा, चलो जो भी है, हमें तो इक्वेशन से मतलब है। तो देखो जो प्लेन होगा वो समझो कि कुछ इस प्रकार का बना लेते हैं, ये कुछ ऐसा प्लेन में बना लेता हूँ ऐसा। अब ये यहाँ पर क्या है, ओ है, यहाँ से मैं इस पर डालूंगा परपेंडिकुलर, क्योंकि जो परपेंडिकुलर टू ओपी जो अपना प्लेन है ना वो इस ओपी के परपेंडिकुलर होगा, तो मैं जानबूझकर पहले ओपी बनाऊंगा ऐसा ऐसा बना लेता हूँ जो कि इसके क्या है परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो ओ यहाँ पर है और पी यहाँ पर है, ठीक है, ऐसा बन गया ये अपना जो प्लेन है उसी के ऊपर ये पी पॉइंट है, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हो गया ऐसा समझ लो, फुट ऑफ परपेंडिकुलर। तो पी पॉइंट किस पर है, इस प्लेन पर ही है। पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या है, ये क्या one comma two comma minus three, ठीक है। ओ यहाँ पर है, पी यहाँ पर है, तो ये बन गया एक ओ पी वेक्टर बन गया ऐसे। अच्छा, काम चालू करने से पहले एक बार ये ओ पी वेक्टर के वो निकाल लो डी आर। देखो ओ पॉइंट क्या है zero comma zero comma zero, P point क्या है one comma two comma minus three, one comma two comma minus three. मैं चाह रहा हूँ कि डी आर डायरेक्शन रेशियो आ जाए किसके, ओ पी के, ओ पी के डायरेक्शन रेशियो मिल जाए। तो क्या होगा, आ, देखो जब दो पॉइंट पता हो ना, जैसे यहाँ पे zero comma zero comma zero है और दूसरा वाला वो है, ये X one Y one Z one है, वो X two Y two Z two है, तब हम इनके कोऑर्डिनेट्स को माइनस करते हैं तो उससे हमें डायरेक्शन रेशियोज मिल जाते हैं। एक्स में से एक्स वाला, वाई में से वाई वाला, ऐसे। तो वन में से मैं जीरो माइनस करूँगा तो वन मिल जाएगा, फिर टू में से जीरो माइनस करूँगा तो टू, फिर माइनस थ्री में से जीरो माइनस करूँगा तो माइनस थ्री मिल जाएगा। ये मिल गई direction ratio of OP vector. अच्छा, अब हम काम की बात करते हैं ना, इतना हमने कर लिया। अब देखो काम की बात क्या है, then find the equation of plane passing through P. इस पी पॉइंट से गुजरने वाले प्लेन की इक्वेशन बतानी है, है ना। ये जो पी पॉइंट है इस प्लेन के ऊपर ही है। तो जैसे यहाँ पर मैं स्टैंडर्ड सब कुछ बता रहा हूँ, सब कुछ लिख के बता रहा हूँ कि कोई भी प्लेन हो, Any plane passing through the point x one comma y one comma z one, ठीक है, इस प्लेन से, इस पॉइंट से पास होने वाला जो भी प्लेन है ना, उसकी इक्वेशन, उसकी इक्वेशन क्या होती है, उसकी इक्वेशन देखो ऐसी होती है, A x minus x one, फिर B y minus y one and C z minus z one equal to zero. ठीक है, ये होती है उस प्लेन की इक्वेशन। तो यहाँ पे जो पॉइंट है ना x one y one z one, वो यहाँ पर माइनस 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 में लग जाता है एक्स वाई जेड के साथ। तो अपना वाला पॉइंट क्या है, ये अपना जो प्लेन है ना वो कहाँ से गुजरा है, पी पॉइंट से। पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट यहाँ पे दे रखे हैं one comma two comma minus three, यही है। तो अपना जो पी पॉइंट है वो क्या है, one comma two comma minus three. तो अपना जो प्लेन होगा वो क्या होगा, देखो बाहर ए रहेगा, यहाँ पे एक्स माइनस एक्स वन है ना, तो एक्स माइनस यहाँ पे एक्स वन क्या है वन, ये बन जाएगा। फिर ये b y minus y one की जगह टू आ जाएगा, ये लो। फिर c z minus z one, mine z one कितना है माइनस तीन, तो माइनस जेड वन कितना हो जाएगा प्लस तीन बराबर जीरो, ये बना। अब यहाँ पर जो प्लेन है ना, ये जो प्लेन है इसके जो डायरेक्शन रेशियो है, इस प्लेन के डायरेक्शन रेशियो वो क्या है, ए बी सी, क्या है ए बी सी, ये है। एक्स का कोएफिशिएंट, वाई का कोएफिशिएंट, जेड का कोएफिशिएंट, ये क्या होते हैं प्लेन के डायरेक्शन रेशियोज। इसको और स्पेसिफिकली बोलूँ तो ये प्लेन के डायरेक्शन रेशियो है, साथ ही साथ ये प्लेन के नॉर्मल वेक्टर के डायरेक्शन रेशियो है ना, मतलब D R of normal vector of plane. ये जो प्लेन दिख रहा है आपको, इस प्लेन का जो नॉर्मल वेक्टर होगा, जो इसके क्या होगा, ऐसे इसके परपेंडिकुलर होगा ऐसे, ठीक है, ऐसे। ये समझो कि ये एन वेक्टर है, तो जो आपको परपेंडिकुलर ये एन वेक्टर दिख रहा है ना, इसके डायरेक्शन रेशियोज होंगे ए बी सी। यहाँ पे जो प्लेन के बाहर ये ए बी सी लगे ना ये। अब देखो, देखो यहाँ पर ध्यान से देखो आप कि जो ओ पी वेक्टर है वो भी इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, जो एन वेक्टर है वो भी इस प्लेन के क्या है परपेंडिकुलर है। तो ओ पी और एन वेक्टर ये क्या है पैरेलल है, ओ पी और एन वेक्टर क्या है पैरेलल, ओ पी वेक्टर और एन एन वेक्टर। तो यहाँ पर बाई फिगर या कुछ भी बोल सकते हो, ओ पी भी प्लेन के परपेंडिकुलर है, एन वेक्टर भी परपेंडिकुलर है, तो ओ पी और एन आपस में पैरेलल हो जाएंगे। तो ऐसे लिख लो, चलो by diagram, O P vector is parallel to N vector. और जब भी दो वेक्टर पैरेलल होते हैं तो आप उनका डायरेक्शन रेशियो इधर उधर कर सकते हो, जैसे आ, मतलब इधर उधर मतलब दोनों को सेम ले सकते हो, दोनों के डायरेक्शन रेशियोज को। जैसे टू डी में हम नहीं करते थे, जैसे दो लाइन है, एक की स्लोप एम वन है, दूसरे की एम टू है, तो हम क्या बोलते हैं कि भाई दो पैरेलल लाइन है तो उनकी स्लोप बराबर हो जाएगी, एम वन बराबर एम टू। वैसे यहाँ पर भी ओ पी की डायरेक्शन मतलब डायरेक्शन रेशियो और एन वेक्टर की डायरेक्शन मतलब डायरेक्शन रेशियो वो क्या होंगे, बराबर होंगे। तो ओ पी के डायरेक्शन रेशियो क्या है, यहाँ पर देखो ये one comma two comma minus three, one comma two comma minus three, ये इसके क्या है डायरेक्शन रेशियो।
ठीक है। और एन वेक्टर के डायरेक्शन रेशियो क्या है, ये है, ये मैंने लिखा ना, एन वेक्टर मतलब क्या है, इस प्लेन के परपेंडिकुलर, मतलब normal, direction ratio of normal vector of plane, मतलब ये एन वेक्टर के डायरेक्शन रेशियो इसके क्या है, A B C, A comma B comma C, ठीक है। तो ये यहाँ पर मैंने डायरेक्शन रेशियोज की लिस्ट बना रखी है। तो देखो दोनों के दोनों हैं पैरेलल, दोनों के पैरेलल हैं, तो अब आप समझ गए होंगे कि पैरेलल में तो हम एकदम सेम सेम ले लेते हैं, परपेंडिकुलर में क्या होता है, इन दोनों का डॉट करा के मैं जीरो के बराबर रखूँगा, जबकि पैरेलल में क्या होता है, मैं डायरेक्ट इनको सेम टू सेम कॉपी कर सकता हूँ। तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी वन, ए की वैल्यू वन आ जाएगी, बी की वैल्यू क्या आ जाएगी टू, बी की वैल्यू टू आ जाएगी, एंड सी की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस थ्री, सी की वैल्यू माइनस थ्री आ जाएगी, ठीक है। ये मिल गया। आप चाहो तो यहाँ पर ए, ए की वैल्यू जो वन है ना उसके साथ के लगा लो, वन इंटू के, इधर भी two into k, minus three into k, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि यहाँ पर के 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 आएगा, उसको कॉमन लेके काट देंगे, है ना। कोई बच्चा पूछ सकता है कि भाई जब पैरेलल वेक्टर होते तो प्रोपोर्शनल होते हैं, हमने एग्जैक्टली बराबर क्यों ले लिया, तो बराबर ले लो तो ठीक है, बराबर नहीं लोगे प्रोपोर्शनल लोगे तो आप यहाँ पे के वगैरह लगा के लेना पड़ेगा, तो के तो यहाँ से कॉमन आके हट जाएगा, ठीक है। तो ये बेस्ट आप बराबर ही ले लो ऐसे। तो अब अपना जो रिक्वायर्ड प्लेन है, जहाँ से जो मतलब plane one comma two comma minus three से गुजर रहा है ना, उसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, यहाँ पे लिख देता हूँ। रिक्वायर्ड प्लेन जो ए है ना, ए, ए की जगह ये वैल्यू डाल दूंगा वन, तो वन, फिर क्या है एक्स माइनस वन, फिर क्या है यहाँ पर बी, तो प्लस का बी, और बी की सॉरी बी की जगह यार क्या डालूंगा, टू डालूंगा ना, एक मिनट रुको, यहाँ पे टू आ, आ जाएगा। फिर क्या है y minus two, y minus two, फिर प्लस, अब क्या है सी, सी की जगह आ जाएगा माइनस तीन, माइनस तीन, और क्या है अंदर z plus three equal to zero, तो इक्वल टू जीरो। इसको बस सोल्व करना है हमें। तो देखो क्या बनेगा, ये है एक्स माइनस वन प्लस ये टू वाई माइनस फोर हो जाएगा, ये minus three z minus nine हो जाएगा इक्वल टू जीरो। तो सोल्व करें, यहाँ पर ये एक्स आ जाएगा, ये टू वाई भी आ जाएगा और ये माइनस थ्री जेड भी आ जाएगा। ये माइनस वन माइनस फोर और माइनस नाइन, माइनस नाइन और माइनस वन माइनस का दस हो गया, माइनस चार माइनस का चौदह हो गया, उधर चला जाएगा तो प्लस का फोर्टीन बन जाएगा, ठीक है। ये बन गया। आप चाहो तो इस माइनस फोर्टीन को एल एच एस में ले आओ, कोई दिक्कत नहीं है ना, ये, ये वैसे ठीक है, ये भी ठीक है। तो ऐसे किया हमने इस क्वेश्चन को। यहाँ पे मेन हिंट तो इसी टाइम आपको समझ में आ जाना चाहिए था कि यहाँ पर बोला गया ये है कि find the equation of the plane, फिर यहाँ पे बोला है परपेंडिकुलर टू ओपी। तो जो ओपी है ना इस प्लेन के परपेंडिकुलर ही है, तो ओपी की जो डायरेक्शन रेशियो है ना वन टू माइनस थ्री, वो यहाँ पे वन, यहाँ पे टू और यहाँ पे माइनस थ्री उसी टाइम ही बैठ जाना चाहिए था, ठीक है। तो खैर आप इसको कैसे भी समझ लो, एक आसान क्वेश्चन ही था ये। अब हम मिल, अब मतलब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो दोस्तों ये है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। यहाँ पर बोला find the equation of the plane which contains the line of intersection of the planes. देखो फिर से वो फ्रेज आ गई, इंटरसेक्शन ऑफ द प्लेन्स ये।
है ना। तो इसमें वही लगाएंगे P one plus lambda P two equal to zero. तो इंटरसेक्शन किस किस का हो रहा है, इसका हो रहा है और इसका हो रहा है, and which is perpendicular to the plane this. अब ये तो एक्स्ट्रा प्लेन है ना, मेन तो वही है कि इन दोनों के इंटरसेक्शन को रखने, इनकी इन दोनों के जो लाइन ऑफ इंटरसेक्शन होगी ना, उसको अपना ये जो नया वाला प्लेन है वो रखता है। Find the equation of plane. तो जो नया वाला प्लेन है वो इन दोनों की लाइन ऑफ इंटरसेक्शन को रखता है। इसका मतलब क्या है, वो नया वाला प्लेन इन दोनों की लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से गुजरता ही है। तो देखो यहाँ पर ऐसा नहीं बोला कि फाइंड द इक्वेशन, यहाँ पे वेक्टर इक्वेशन ऐसा नहीं बोला, तो हमें वेक्टर में आंसर नहीं देना, इन सबका कार्टेशियन में ही आंसर देना। तो सबसे पहले हम इन सबको कार्टेशियन में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे जो पहला वाला ना, ये पहला वाला पी, इसको मैं पी वन बोल देता हूँ, ये पी वन प्लेन है। तो इसकी इक्वेशन ये है यहाँ पर R vector dot I K plus two J K plus three K cap minus चार। इसको मैं कन्वर्ट कर दूंगा कार्टेशियन में, तो आर की जगह आर की जगह मैं रख दूंगा एक्स आई वाई जे और जेड के, फिर डॉट प्रोडक्ट है तो आई वाला आई वाले से मिलेगा, तो यहाँ पे एक्स आई का स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक्स बन जाएगा, फिर ये टू आई बन जाएगा। आप डायरेक्ट ही कर दो, तो जो आई जे के है ना इनको हटा के आप एक्स वाई जेड लगा दो, तो यहाँ पे एक्स टू वाई और यहाँ पे three Z plus three Z minus four का तो ठीक है। अच्छा ये minus four equal to zero है, तो यहाँ पे minus four equal to zero ये आ जाएगा। ये हो गया अपना plane number one, P one, this is P one. ये जो प्लेन नंबर टू है उसको भी मैं कार्टेशियन में कन्वर्ट कर लेता हूँ, तो पी टू, इसको मैं पी टू मान रहा हूँ, आर वेक्टर डॉट क्या है two I plus J minus K, फिर plus five plus five equal to zero. तो यहाँ पर क्या जाएगा, देखो टू आई जे और माइनस के है, तो इसका बन जाएगा टू एक्स वाई और माइनस जेड, फिर प्लस फाइव है तो plus five equal to zero. So this is plane number two. तीसरे वाले को भी कन्वर्ट कर लो इसको भी, तो इसमें इसको लिख लेता हूँ पी थ्री, इसका क्या है R vector dot five I plus three J minus six K plus eight equal to zero. वैसे इसको कन्वर्ट करने की ज़रूरत है नहीं, हम डायरेक्ट ही निकालेंगे परपेंडिकुलर टू दिस. चलो फिर भी करना चाहो तो कर लो, वैसे इसकी ज़रूरत है नहीं। यहाँ पे क्या बन जाएगा, फाइव आई है ना, तो ये बन जाएगा five X plus three Y minus six Z plus eight equal to zero. ये हो गया प्लेन नंबर थ्री। हमें जो न्यू प्लेन बताना है, अपना जो न्यू प्लेन होगा ना, वो न्यू प्लेन ही लिख देता हूँ मैं इसको, न्यू प्लेन को न्यू प्लेन ही बोल रहा हूँ। वो क्या है, वो न्यू प्लेन की इक्वेशन में बताना है which contains the line of intersection this and this, है ना। तो अपना जो न्यू प्लेन है वो क्या होगा, वो पास होगा, passing through the Line of intersection of P one and P two, ठीक है। यहाँ पे जो ये इसके साथ में दे रखे थे ना, इसको मैंने पी वन बोला, इसको पी टू बोला है। ये जो लास्ट में लिखा है इसको तो मैंने पी थ्री बोला है ना, यहाँ पे क्वेश्चन अपना खत्म होता है। तो यहाँ पर पी वन पी टू को डायग्राम वगैरह डायग्राम वाइज भी मैं बता सकता हूँ। देखो ऐसा ऐसा डायग्राम बनेगा, ऐसा कुछ ऐसा कुछ बनेगा डायग्राम यहाँ पर। ये होगी लाइन ऑफ इंटरसेक्शन, ये अपना पी वन है, ये पी टू है। तो जो नया वाला प्लेन होगा वो समझ लो ये ऐसे है, ये अपना new plane, this is our new plane जो यहाँ से गुजरेगा, ठीक है दोस्तों। ऐसा ये वाला बनेगा। इस न्यू प्लेन की इक्वेशन जो होगी वो इन P1 और P2 की टर्म्स में ही होती है। तो अपना जो न्यू प्लेन होगा वो क्या होता है, वो ऐसा होता है, सेम फॉर्मेट हमेशा याद रखना। जब भी ऐसा है ना इंटरसेक्शन ऑफ टू प्लेन्स, तब आप याद रखना क्या लगेगा, P one plus lambda P two equal to zero. तो पी वन की वैल्यू डाल दूंगा मैं ये ये कार्टेशियन वाली ये, और पी टू की वैल्यू भी ये वाली मैं यहाँ पे रख दूंगा। तो देखो ये ऐसा बनेगा, पी वन की जगह आ जाएगा ये x plus x plus two y plus three z minus four, फिर प्लस लेमडा, पी टू की जगह ये आ जाएगा ये वाला two x plus y minus z plus five equal to zero. तो यहाँ पर एक काम करते हैं यार, ये आगे जाके क्या दे रखा है, यहाँ पे बोल रखा है which is perpendicular to this, तो परपेंडिकुलरिटी वाली कंडीशन लगानी पड़ेगी उसके लिए, तो मेरे को एक्स वाई जेड के कोएफिशिएंट बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे एक्स वाई जेड की टर्म्स अलग अलग कर लो। फिर यहाँ पे एक्स के साथ वन है, यहाँ पे एक्स के साथ में टू और ये लेमडा है, तो एक्स कॉमन ले लूँगा तो वन प्लस टू लेमडा आ जाएगा। फिर यहाँ पे वाई के साथ भी है, वाई का कोएफिशिएंट देखो यहाँ पे टू है, उधर है वाई इंटू लेमडा, यहाँ पर लेमडा आ गया। फिर जेड के कोएफिशिएंट की बात करते हैं, जेड का कोएफिशिएंट यहाँ पे क्या तीन, यहाँ पे क्या माइनस जेड और ये लेमडा, तो तीन माइनस लेमडा हो जाएगा, थ्री माइनस लेमडा। रही बात कांस्टेंट की तो उसको भी लिख ही लो। फिर यहाँ पर माइनस फोर है, इसको बाद में लिख लूँगा। यहाँ पे लेमडा इंटू पाँच है, ये प्लस का है ना, तो प्लस वाली चीज़ पहले अच्छी लगती है, फाइव लेमडा और ये माइनस का चार इक्वल टू जीरो। ये अपना न्यू प्लेन है ना, this is our new plane जो कि हमने ऐसे फैमिली ऑफ प्लेन से निकाला है, this is our new plane. इसकी इक्वेशन हमें बतानी है। इसकी इक्वेशन में एक ही पंगा है, लेमडा की वैल्यू, लेमडा की वैल्यू नहीं पता। तो लेमडा की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक और कंडीशन दे रखी है लेमडा की वैल्यू पता करने के लिए। अब यहाँ से काम चालू होगा। ये जो अपना न्यू प्लेन है, न्यू प्लेन है वो which is perpendicular to this plane, और इस प्लेन को मैंने क्या बोल रखा है, पी थ्री बोल ही रखा है, है ना। तो अपना जो नया वाला प्लेन है वो इस पी थ्री मतलब इसके इसके परपेंडिकुलर है। तो यहाँ पर मैं ऐसे लिखूंगा कि ये जो, अच्छा एक काम करो, पर ये जो ये जो जो भी हम करते हैं ना, तो यहाँ पर ना डायरेक्शन रेशियोज की ज़रूरत पड़ेगी परपेंडिकुलर के लिए। तो पहले मैं इसके डायरेक्शन रेशियोज लिख लेता हूँ, इधर ही लिख लेता हूँ इस न्यू प्लेन के डी आर क्या होंगे। एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, one plus two lambda, one plus two lambda. Y का कोएफिशिएंट क्या है, two plus lambda, two plus lambda. और जेड का कोएफिशिएंट क्या है, three minus lambda, three minus lambda. ये है तीन नंबर जो कि इस न्यू प्लेन के क्या होंगे, डायरेक्शन रेशियोज। अब मैं यहाँ पर वो लिख देता हूँ कि ये जो प्लेन है, दिस न्यू प्लेन इज, इसको साइड में कर देता हूँ, is perpendicular to the plane P three. और पी थ्री की इक्वेशन भी यहीं लिख देता हूँ। पी थ्री की इक्वेशन क्या है, ये वाली five x three y minus six z और आठ। तो ये यहाँ पे लिख देता हूँ five x plus three y minus six z plus eight equal to zero, ये है। तो ये प्लेन इसके परपेंडिकुलर है। तो यहाँ पर मैं देखो क्या है परपेंडिकुलर, तो मैं यहाँ पे लगाऊंगा कंडीशन ऑफ परपेंडिकुलर प्लेन्स। तो वो कंडीशन क्या होती है, वो ये होती है A one A two plus B one B two plus C one C two equal to zero. और ये A one B one C two ये सब क्या है, ये होते हैं डायरेक्शन रेशियोज, इसके डायरेक्शन रेशियोज और इसके डायरेक्शन रेशियोज। अच्छा इसके डायरेक्शन रेशियो क्या है, इसके डी आर में यहाँ पे लिख लेता हूँ, देखो क्या होंगे। एक्स के साथ क्या है पाँच, तो ये पाँच हो गया, वाई के साथ तीन हो गया, जेड के साथ माइनस सिक्स हो गया। ये ये है इसके डायरेक्शन रेशियो और उसके ये लेमडा वाले ये, ये और ये हो जाएंगे यहाँ पर आगे। इन्हीं का प्रोडक्ट यहाँ पर दे रखा है इक्वल टू जीरो कर रखा है। तो समझो कि ये जो ए वन है ना, ए वन ये है, ये बी वन, ये सी वन, ये ए टू, ये सॉरी ये, ये ए टू, ये बी टू और ये सी टू है ना। तो यहाँ पर क्या है ए वन ए टू। तो सबसे पहले पहला पहला मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये ए वन है वन प्लस टू लेमडा और ये पाँच है ए टू, तो वन प्लस टू लेमडा के साथ आ जाएगा पाँच, फिर प्लस बी वन क्या है ये two plus lambda, two plus lambda, तो बी टू क्या है ये थ्री, ये हो गया, प्लस सी वन है थ्री माइनस लेमडा और सी टू है minus six, minus six equal to zero. यहाँ से ना लेमडा मिल जाएगा हमें, यहाँ से फिर टक, ये अपनी टेंशन खत्म हो जाएगी लेमडा की। इसको सोल्व करेंगे कितना हो गया, five plus ten ten lambda plus ये हो जाएगा six plus three lambda plus plus क्या माइनस आ जाएगा अब तो minus six into three minus eighteen minus six into minus lambda plus का six lambda equal to zero, ये हुआ। लेमडा के लिए कुछ खतरनाक से आती लग रही है, ten lambda three lambda thirteen और सिक्स नाइनटीन, नाइनटीन लेमडा हो गया ये तो। फिर उसके बाद में कॉन्स्टेंट्स, ये क्या है, यहाँ पर कॉन्स्टेंट है फाइव, यहाँ पर है सिक्स, ये हो गया इलेवन, इलेवन माइनस एटीन है यहाँ पर, तो इलेवन माइनस एटीन हो जाएगा माइनस का सेवन, वो उधर चला जाएगा तो प्लस का सेवन बन जाएगा। तो फाइनली लेमडा की वैल्यू क्या आ गई सेवन बाई नाइनटीन।
सेवन बाई नाइनटीन, ये जो लेमडा की वैल्यू आई है ये उठाकर मैं डाल दूंगा इस प्लेन में, क्योंकि आफ्टर ऑल हमें चाहिए ये नया वाला प्लेन कि ये आखिरकार प्लेन की इक्वेशन क्या है। मैंने बोला था बीच में भी कि प्लेन की इक्वेशन में बस एक ही चीज़ की दिक्कत है लेमडा की, वो लेमडा मिल जाएगा ना तो फिर हमें काम हो जाएगा अपना। तो लेमडा की वैल्यू मिल गई सेवन बाई नाइनटीन, लेमडा की वैल्यू को इसमें डालते हैं अगले पेज में। तो देखो दोस्तों ये मैंने न्यू प्लेन की इक्वेशन और लेमडा की वैल्यू लिख ली है, इसमें अब डालते हैं। तो अपना जो रिक्वायर्ड प्लेन है वो देखो क्या हो जाएगा, इसमें पुट कर देंगे। तो यहाँ पर x one plus two lambda, lambda की जगह है सेवन बाई नाइनटीन, तो ये दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये सेवन का क्या हो जाएगा फोर्टीन बाई नाइनटीन ऐसा बन जाएगा, plus y two plus lambda की जगह तो सिंपल सा सेवन बाई नाइनटीन आ जाएगा, प्लस यहाँ पर z के साथ में आ जाएगा three minus seven by nineteen plus five lambda है, लेमडा की जगह सेवन बाई दिस, तो जो फाइव है ना वो सेवन से मल्टीप्लाई हो जाएगा ऊपर, तो क्या, क्या बना लेगा thirty five upon nineteen minus चार इक्वल टू जीरो। अब वही एलसीएम ले लो, आके पूरे को ख़त्म करना है हमें। तो लेते हैं एलसीएम। यहाँ पर x इसके साथ क्या देगा नाइनटीन है ना, इसको सोल्व ही कर लो, मतलब एलसीएम लो, पहले दिखाओ कि एलसीएम लिया है फिर कैलकुलेशन अलग से करो, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप बस यहाँ पे आंसर बता दो क्या होगा। Nineteen plus one plus fourteen, nineteen plus fourteen कितना थर्टी थ्री हो गया, थर्टी थ्री बाई नाइनटीन हो गया, प्लस वाई नाइनटीन टू जा thirty eight, thirty eight plus सात तो फोर्टी फाइव हो जाएगा, forty five divide by nineteen plus z nineteen into three ये कितना हो गया fifty seven, fifty seven minus seven fifty हो गया, divide by nineteen plus thirty five, तो ठीक है यहाँ पे थर्टी फाइव थर्टी ये यार माइनस भी करना करना पड़ेगा, नाइनटीन फोर का कितना होता है सेवेंटी सिक्स, तो सेवेंटी सिक्स में से थर्टी फाइव, वैसे सेवेंटी सिक्स माइनस का है, बड़ा है, तो आंसर तो नेगेटिव आएगा, आंसर तो नेगेटिव आएगा, लेकिन seventy six minus four thirty five कितना होगा तीस, पैंतालीस, पचपन, पैंसठ और पिचहत्तर, तीस, चालीस, चालीस का अंतर हो गया ना, और एक एक्स्ट्रा, तो यहाँ पे फोर्टी वन आ जाएगा, क्या आ जाएगा फोर्टी वन, और डिवाइड में कितना है नाइनटीन इक्वल टू जीरो। तो देखो नाइनटीन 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 सबका नाइनटीन नीचे वाला कॉमन लेके मैंने हटा दिया, ये क्या बच गया थर्टी थ्री एक्स, ये क्या बच गया फोर्टी फाइव वाई, ये क्या बच गया पचास जेड, और यहाँ पे माइनस का फोर्टीन फोर्टी वन है, forty one sorry forty one equal to zero. ठीक है, ये आ गया thirty three x plus forty five y plus fifty z minus forty one equal to zero. तो I don't think इसको आपको अगेन समझाने की ज़रूरत है, लेकिन बता देता हूँ एक बार। इन दोनों प्लेन्स के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से नया प्लेन गुजर रहा है, मतलब पी वन और पी टू से, तो नए प्लेन की इक्वेशन क्या हो जाएगी P one plus lambda P two equal to zero. फिर ये जो नया प्लेन है इसमें लेमडा आ गया, या लेमडा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, उसके लिए एक और कंडीशन दे रखी है, and which is perpendicular to plane this.
तो इसकी जो डायरेक्शन रेशियोज क्या है, पाँच तीन माइनस छः है ना। तो पाँच तीन माइनस छः का मेरे को इसके साथ में इसके जो डायरेक्शन रेशियो आएंगे ना, ये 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 इनके साथ डॉट करा के जीरो आंसर बताना पड़ेगा। परपेंडिकुलर है तो ये कंडीशन होती है परपेंडिकुलरिटी की, दो प्लेन्स परपेंडिकुलर होते हैं तब, तो कर दिया वो ये बन गया। तो लेमडा की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन बाई नाइनटीन, वो हमने यहाँ पर डाल दी, सोल्व कर ली, प्लेन आ गया, ठीक है। तो आई होप आज के सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए हैं। तो हमने इसको सफिशिएंट टाइम दिया, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे आई थिंक। फिर भी नहीं हुए तो मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, ठीक है। तो अब हम मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you very much.